कुछ इमेजिन करने को बोलूँगा तो करेंगे समझ लीजे कि 23-24 साल का एक लड़का है कि जो संडे शाम को अपने कमरे में बैठा है कमरे का और उसके दिल का हाल बिलकुल सेम तू से के सरद रात है तो अंधेरा बाहर है और यहां पे भी सरद बात है तो अंधेरा यहां भी है इन दोनों के बीच में फसा हुआ यह लड़का अपने कमरे की बीन बैग पे बैठा हैhaus। और गेलरी के बाहर देख रहा है। बाहर संडे के हिजाब से काफी कम चैल पहल है या फिर वो जो देखना चाता है उस तरह की चहल पहल नहीं है पता नहीं क्या था मन में बेचैन ही तो थी पर चैन भी था अब ये दोनों जब एक साथ आते हैं तो इनसान क्या करे ऐसा भी हाल हो जाता है बिल्कुल वैसा ही था उसका ये जिसकारण से वो जलाना चाहता था उसकी कमजोरी थी और उसकमजोरी को आगे बढ़वाना नहीं चाहता था तो उसने वो डिबबा फैंक दिया अब जैसे वो डिबबा सिगरेट का उसने कौटनर में फैंका तो वो जागिरा एक बड़े सिबखसें पह वैसे तो बड़ा नहीं था चोटा ही था पर उसमें खत की बातें बहुत बड़ी बड़ी थी कुछ रातों की बात थी कुछ मलाकातों की बात थी जिसमें उसने कुछ लिखा हुआ था तुरंट वहाँ पे जाता है, बकसा कोलता है, तो यादों की महक के सहित एक कागस बाहर निकलता है उस कागस को लेके वो जाता है गैलरी में, खड़ा रह जाता है, सर्द रात और उसमें भी आती हुई हवा, उन दोनों के साथ वो खत पढ़ना शुरू करता है ए हवा, ए हवा, तु कल उड़ चली जाना, रुख जा इस सर्द रात में, मेरे संग बैठ जा, बैठ जा थोड़े पल, रुख जा, करनी है थोड़ी फरियाद, हर दस्तक, हर खनक पे काहे आये उनकी याद, काहे थी वो हवा सी, बैती रहती थी, छूपे गुजरती थी, लुभाती थी, परिशानी सी थी, पर, मेरी सी थी फिर क्यों इस बार जाके वो वापस ना आई क्यों करनी है थोड़ी फरियाद फरी फरी करू उनको याद उनको ना आए इस पिया की याद ऐसा कैसा था ऐसा कैसा था नए प्यार का स्वाद कि सुनाई ही ना पड़ा इस दिल की रसोई का साध करनी है थोड़ी फर्याद क्यूं ना कहा क्यूं ना कहा कि वादे तोड़ने के लिए ही होते हैं क्यूं ना कहा कि यादों के सागर दिल के गिनारे छोड़ने के लिए ही होते हैं क्यूं ना कहा क्यूं ना कहा करनी है थोड़ी फर्याद पुकारते रहते हैं वही पेड़ के पते जिसके उपर बैठ के गुजारे थे हमने दिन रात हसते हसते गुझते हैं आज भी खराटे उस वाच्मेंट के गूंजते हैं आज भी खराटे उस वाच्चमेंट के जिसके सामने गाड़ी पाक करके हाथ हमने बांदेते डरते डरते गूंजते हैं आज भी खराटे उस वाच्चमेंट के क्यों आज वो सारी लकीरे एक साथ ना हुई वो हाथों की लकीरे आज एक साथ क्यूं ना हुई ए हवा तो रुक जा करनी है थोड़ी फरियाद क्यूं हर दस तक हर खनक पे आए उनकी याद ए हवा तो रुक जा करनी है तुझ से थोड़ी बात अकेले नहीं काटनी है ये काली सी रात ए हवा तो रुक जा बस इस रात